Hello Friends, Java Language सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं Lecture 8 जिसमें हम देखेंगे Rapper Classes in Java. Java को 100% Object Oriented Programming नहीं बोला जा सकता, हाला कि इसको Nearly 100% Object Oriented बोला जा सकता. ऐसा क्यों? क्योंकि किसी भी Object Oriented Programming का मतलब यह है, एक ऐसी Language जिसमें हर डेटा Object के रूप में ही डिस्क्राइब हो. यहनि हम सिंप्ली अगर Variable बनाते हैं, मान लीजे मुझे एक लूप चलाना है उसके लिए मैंने एक Variable बनाया है Int I, तो यह जो I Variable बनाया है यह कोई Object नहीं. यह एक Raw Variable है, एक Primitive Data Type की मदद से बना Variable है, तो जो Primitive Data Types होते हैं Int, Car, Float, Double वगएरा, यह सारे के सारे Primitive Data Type की मदद से बनने वाले Variables, Obviously Object नहीं होते हैं. तो Yes, Java में यह पॉसिबल है कि हम Data को Represent करने के लिए Object ना बनाये और हम सिर्फ Primitive Data Type से काम चला लें. Yes, it is possible. पर ऐसा करने पर, Java का यह प्रोग्राम 100% Object-Oriented नहीं रह जाएगा. तो यह बहुत मामूली से अंतर है, हला कि इसको Ignore भी किया जा सकता है, लेकिन इसका Solution Java में है. क्या Solution है Java में? Wrapper Classes. यानि Java में Wrapper Classes, Wrapping मतलब क्या होता है? जैसे हम कोई Gift खरीदते हैं, उसके उपर Wrapping कर देते हैं, उसको Covering कर देते हैं, बिल्कुल वैसे ही. यदि हम Primitive Type के Variables बनाना चाहते हैं, तो हम वो Variables ना बनाएं, बल्कि हम किसी Class के Object बनाएं. एक ऐसी Class हो, Imagine करिए, एक ऐसी Class हो, जिसके अंदर एक ही Variable हो, जो कि Int Type का हो. तो एक ऐसी Class हमने बना दी, जिसका Object बनाने पर, हम उसके अंदर एक Integer Value ही रखते हैं. तो अब मुझे Integer Value अगर रखनी है, तो मेरे पास दो Option हो जाएंगे. या तो मैं Int Type का Variable बनाऊं, और उसके अंदर वाल्यू रखूं, या फिर मैं किसी Class का Object बनाऊं, और उसके अंदर एक Int Variable है, तो उसके अंदर Integer Value रखूं. तो यह जो दूसरा वाला तरीका है, Class वाला तरीका है, इसमें हमें Object Oriented Style नजर आती है. इसका एक और फायदा यह है, कि Class के अंदर कुछ functions भी हो सकते हैं, जो इस Value को Manipulate करने के काम आएं. तो ऐसी यह Rapper, और इस तरह की Class को क्या बोल सकते हैं, Rapper Classes, क्योंकि उन्होंने यह जो Int Variable है, इसको क्या कर दिया है, Rapper कर दिया है, Cover कर दिया है. तो के वल Int ही क्यों, जितने भी Primitive Data Type हैं, उनके लिए सबके लिए Rapper Classes मौजूद हैं. तो हर एक Data Type, Primitive Data Type के लिए एक Rapper Classes मौजूद हैं. आई देखें इसके List, तो यह देखिए, Primitive Type लेफ्ट साइड में लिखे हुए हैं, और क्योंकि Primitive Type यह Keywords भी हैं, तो यह सभी Small Letters में लिखे हुए हैं, पर आप देखिए, Java में ऐसी कुछ Pre-Defined Classes हैं, बाइचांस के नाम भी वही हैं, जो इन Primitive Type के नाम हैं, लेकिन पहला लेटर आप नोटिस करिए, Capital है, जो कि Java के Convention में हैं, कि हम हर Class का नाम Camel Notation में रखते हैं, तो Capital लेटर से स्टार्ट होता है, तो आम दोर पे तो जो Primitive Data Type का नाम था, वही यहां Class का नाम होगा, लेकिन एक exception के दोर पे, Car और Int को देखिए, जिसमें Class का नाम है Character और Integer, बागी सभी में, जो नाम Data Type का था, वही नाम यहां पे Rapper Class का है, सिर्फ पहला रेटर, Capital होगा, तो यह तो हो गए हमारे Classes, अब इन Classes के अंदर कुछ Important Functions हैं, उनके बारे में समझते हैं, Functions होर भी हैं, आप Documentation में देख सकते हैं, लेकिन कुछ खास Function की बात यहां पर मैं करूँगा, जैसे एक Function है, ValueOf, यह Static Method, अब आप समझते हैं, Static Method क्या होता है, Static Method वो Function होता है, जिसको call करने के लिए, Object बनाने की जरूरत नहीं पड़ते हैं, तो देखे, इसके लिए हम क्या करते हैं, एक छोटा सा प्रोग्राम बनाते हैं, जैसे मैंने बनाया, Public Class Example, यहां पर Public Static, Void, Main, String, Args, Main function के अंदर, हम, Value of Function को अगर call करना चाहते हैं, तो इसके लिए मुझे, Rapper Class का object बनाने की जरूरत नहीं, क्योंकि यह Static Function है, Static Function है, तो मैं कैसे call कर सकता हूं, मैं लिख सकता हूं, Integer, Integer यह class का नाम है, Dot, Value of, यह Value of Function में, हमें कुछ पास भी करना है, क्या पास करना है, तो देखिए, Value of Function में, मैं as a String पास कर दूँगा number, as a String, मतलब मैंने लिखा 123, so 123 is basically यह number पर, मैं इसको लिख रहा हूं, Double Quotes में, तो यह कहलाएगी, String, तो यह जरूरी कि Double Quotes में, होगा number ही, लेकिन वो String के फार्म में, तो Value of Function ने, एक Object बनाया, किस Class, उसी Class का, जिसने इसे Call किया, यानि, Integer Class ने अगर Value of को Call किया, तो यह Value of Integer Class के अंदर का Static Function है, पर हर Rapper Class के अंदर, Value of Function होता है, जैसे अगर मैं, Double, Double, डबल भी एक Class है, इसके साथ Value of Function को Call करूँ, Value of, तो यहाँ पर भी है, एक Value of, अब यहाँ डबल Quotes में लिख दिया, 3.14, रइट, कहने का मतलब यह, कि आप Value of Function काॉल कर रहे हैं, जो Integer Class का अलग है, Double Class का अलग है, हर Rapper Class का अलग है, लेकिन सभी में, आर्गुमेंट के तौर पे, मुझे String ही पास करना होता है, उ String के अंदर होता है, वो Data, जो मैं Store कराना चाहता हूँ, तो अब देखिए, पहले वाले को समझते हैं, Integer Class के Value of को Call किये गया है, तो Value of, Integer Class का ही Object बनाएगा, और वो Object के अंदर, Value रखेगा 123, as an Integer, not as a String, अतलब यह स्ट्रिंग को उसमें, convert कर दिया होगा Integer में, तो यह चीज मैं Store कर सकता हूँ, Integer के किसी, Reference Variable में, इस तरीके से, तो यहाँ पर इसी तरीके से, Double के साथ भी हो सकता है कि, Double Class का Function, Value of Call किया गया है, और इसके अंदर, मैंने 3.4 रखना है, तो Double Quotes में, 3.14 लिखा गया है, Value of ने Double Class का एक Object बनाया होगा, उसके अंदर 3.14 रख दिया होगा, अब, यह Object किया गया होगा, Return, तो Object का Reference Return होता है, तो हमने लिखा, Double D1, So, what is D1? D1 is the Reference Variable of Double, जो किसके Object का Reference Content करेगा, Double Class का, Double Class का Object का Reference किसने रटन किया, Value of ने, तो यह एक बढ़िया फंक्शन है, इसके अलावा, आप यह भी कर सकते हैं, कि अगर इंटिजर क्लास की बात करें, तो यह Number जो है, इंटिजर क्लास का Object तो बनाएगा, पर उसके अंदर यह Number, बाइनरी के रूप में रखेगा, यानि इसका जो Decimal Equivalent होगा, वो Store हुआ है, तो ऐसा भी कर सकते हैं, इसके रवा, एक और function है, Parse, ParseXXX, यह XXX क्या है, यह है कोई भी Primitive Type, जैसे, Integer क्लास में जो function होगा, उसका नाम है, ParseInt, Float क्लास में जो function है, उसका नाम है, ParseFloat, तो हर Rapper क्लास के अंदर, यह function मौजूद है, सब के नाम में थोड़ा थोड़ा अंतर है तो अंतर कहा है बस ये जगे पर अंतर है सभी के नाम के starting तो parse है पर ये जो दूसरा शब्द है ये primitive type ही है ये primitive type जो शब्द है वही ये शब्द है जैसे int, care, float, double, ऐसा ये भी static function है तो इसको call करने के लिए मुझे जरूरत नहीं है क जैसे इसका use करके बताता हूँ अगर मैं लिखता हूँ क्योंकि static function है इसलिए class का नाम integer.parseInt अब देखिए parseInt function integer class में, float class में parseInt नहीं है, parse float है double class में parseDouble तो आप किस class के नाम के साथ dot लगा कर लिख रहे है parse को depend करेगा इस पर तो पारसिंट, पारसिंट क्या करता है string को convert कर देता है desired format में जैसे पारसिंट किसी string को जैसे string लिखिए 123 इसको 123 as an integer में convert करेगा और पारसिंट रिटन करता है किस type की value, xxx type की, यह ढई तो लिखा है किस टाइप की value रिटन करता है? xxx टाइप की यानि parse int int value रिटन करेगा parse float float value रिटन करेगा parse double double value रिटन करेगा तो यहाँ पर मैंने एक variable बना लिया a क्योंकि यह int type की value रिटन कर रहा है integer नहीं int type की value तो string से invert करने के लिए यह function है इसी तरीके से अगर मुझे लिखना है float या double कुछ भी लिख सकते आप double double type की एक variable मना लिया मैंने b तो मैं लिख रहा हूँ double dot parse double और 13.45 तो string को double में convert किया है इस function ने और रिटन किया double type की value जो की double type की एक variable में receive कर लिया तो यह हो गया parts वाले functions इसी तरीके से तीसरा function होता है xxx value अगें यह xxx primitive type है जैसे int value integer class में होगा अचा यह static function नहीं है यह instance function है इसका मतलब object dot करके ही call करना पड़ेगा तो यह कैसा है int value float class में float value double class में double value character class में care value समझ में आ रहा होगा यह return करता है corresponding primitive type यह return करेगा अगर यह int value है तो int return करेगा float value तो float return करेगा आई देखते है इसका example जैसे इस line को देखिए तो i1 में क्या है i1 में object का reference है किस object का जो यहां से अभी value of ने बना के दिया था तो basically i1 एक object को represent कर रहा है जिसके अंदर कोई number रखा हुआ है अब यह number कुछ number होगा जैसे यह कितना number है 0, 3 हो गया 8, 11, 11 35 43 43 this is 43 43 है अब यह binary में लिखा हुआ है this is 43 43 स्टोर हुआ है अब में जानना चाहता हूँ मैंने लिखा i1 so what is i1 i1 तो object को represent कर रहा है integer के object को i1 के अंदर ही 43 रखा है तो इसमें function को call किया int value कोई argument नहीं इसमें और यह मुझे return करके देगा इसके अंदर रखी int value तो मैंने उसे किसी variable c में assign कर लिया c में क्या आगया होगा 43 आप इसकी value print करा के भी देख सकते हैं तो अगर कोई integer class में data रखा हुआ है और उसे ordinary int value में पहुचाना है तब इस function की जरूवत पड़ेगा इसे ही float में float value function character में care value function double में double value function यह functions मौच होगा तो यह तीनो important functions आपको समझ में आयोगा आपको पसंद आ रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए इस तरह के और वीडियो की अपडेट्स आपको लगतार मिलती रहेंगे जैसे ही मैं upload करूंगा आपको पसंद आ रहा है वीडियो आप लाइक करिए अपने दोस्तों के बीच में इसको share कर सकते हैं आप मुझ से मुझ तक अपनी बात पहुचानी के लिए comments कर सकते हैं आप कोई शिकायत सुझाओ या जो भी कुछ आपको कहना है डाउट है कुछ भी पूछना है आपको तो आप comments के जरी मुझ से पूछ सकते हैं जैसे C के लिए अलग है C++ के लिए अलग है Java अलग है data structure अलग है PHP का अलग है इस तरीके से यह अलग अलग channels है आप इनको subscribe करिये और तमाम videos free में online में हम देख सकते हैं तो अब सीखना बिलकुल भी मुश्किल नहीं है आप कहीं पर भी हूँ आप इन videos के जरीए कोई भी language सीख सकते हैं Thank you